तो आजे आपड़े आठी और क्लास दूना से ले बसमा जे डिफ्लेक्शन ओब बीम टॉपिक छे जो ही शको चो तम्हें डिफ्लेक्शन ओब बीम्स बराबर तो तेना विशे अभ्यास करी शूम आगा दुनाली कोने की जनर्रों डीफलेक्षण तुम ने तो खप्रा जैसे के डिफलेक्षण कोने के बराबर आपेल आ रीत्य कंटि लिवर बीम छेख बराबर यह च्छेडा पराबल्य लोड लगाविए जारों के बीवल लगाविए तो अविसमु थाशे तो आपनू जी यह री ते बैंड घे जे ब्रांबर तो, आज इंड पॉयंट है तो, तो इंड पॉयंट्ट्न ुह जो अहीं सथुदि नयुचे दिफलेक्ष McN-PD थेयों . तो त्यने किवा डिफलेक्षन 李 बेल्टा ब्राबर वे श्लॉप कोने कि वे तेपण नहीं कि वactively अप्णन आ जे बहला इनिश्यल ले आपनो जे बीम हतो तारीते श्त्रेट हतो अवे शुन थे लोड लगाड़ी हो एटले आपनो जे बीम छे नीचे नीत रप गएओ तो एना कारणे जे आ एंगल आटलो क्रियेट हो ना थीटा एंगल ए थीटा एंगल ना आपने कई शूँ चूँ को अगड़ू डिजाइं कराई हैं कोई बी आसुद्ध आनं इच नेको आसे ढूे में सों 9-1 जनेश 뉘्राय क्राइट्रेण करम चे स्टिपनेश क्राइट्रेरिया मास गशंचक लんなडंगिताहैंन करें येटले के सहन करी शके टूटी नहीं जाए विराबस्त्रेंथ कराइटरीरिया मा सूं आवे छे कि आपणों जे बीम छे ते इटलों स्ट्रॉंग होगो जोए जे थी ये ये बेंडिंग और सीर्स टेस रेजिस्ट करी शके Stiffness Criteria मा सूं आवे छे तो आपनों जे बीम छे ते इटलो steep हो जोई कि इटलो steep हो जोई कि जे थी एट deflection ने resist करी सके deflection ने resist करी सके अथ हुआ not to deflect more than permissible limit जेटली पन लिमीट हो चे देना थी बदा रहे तमारों जे साप्ट छे ते deflection नहीं था हो जोए बराबर तो ये छे stiffness criteria हावे deflection by bending moment आपने आगाना वीडियो मा जोई बराबर shear force ने bending moment तो ये bending moment ना कराने जे deflection थाई छे always greater than shear force ना कराने जे deflection थाई छे तेना करता bending moment ने deflection greater जह होई छे तेती बद्धी practical application मा जे shear deflection छे shear force ना कराने deflection थाई छे तैने neglect करे देवा मा आवे छे गणी बदी methods छे आपने आजे slope अने deflection सुधवा माटे नी गणी बदी methods छे पहली methods छे तो double integration method बदाबर double integration method मा शूं हावे छे तो पहला तो तमने आज उत्रत में जो हो जे छे e i d square y by dx square is equal to bending moment at x section बदाबर अहीं e सुचे तो e जे छे a young modulus i जे छे moment of inertia m जे छे bending moment at x section y जे छे e आपने deflection अब छे अणे dy by dx जे छे आपने slope आप छे बराबर y जे छे आपने deflection आपसे अने dy by dx जे छे ये आपने slope आपसे तो अवे तमें जो इसे को छो आएक्वेशन माँ एक्चुली सेकंड अडर ना फॉर्म माँ एक्वेशन छे d square y by dx square अवे तमारे slope सत्व होई तो dy by dx ना फॉर्म माँ आपना equation छोए तो अवे शूँ करी शूँ तो एक वार integration करी दे शूँ तो एक वार integrate कर शूँ तो e i आनो एक वार integration थाशे तो थाशे dy by dx आ एम जे छे तेनों इंटीग्रेशन करी शूँ तो अहीं कस्वेशन ना थी तो अहीं एक x आवी जेशे अने एनी साथे एक constant c1 आव से फर्स्ट टाइम इंटीग्रेशन मां सेकंड टाइम इंटीग्रेशन कर शूँ क्या आपने deflection पर जोई एचे तो e i into y आप बनने उस उत्रमात में जोई शुको चो आज एचे dy by dx नी value तो आई एक्वेशन मां तो ते तमने slope आपसे अने आई एक्वेशन मां y नी value तमें शोच शो तो ते तमने deflection नी value आपसे अवे बीजी वार इंटीग्रेट कर यू तो अहीं x आतो अवे integrate सा नी strategic से करिये चे x नी शापएक्शे बराबर ते ध्यांदा आग जो x नी शापएक्शी integrate करिये चे तो x जे चे ते थाषे x square भाई 2 ।p । c1 c1 नी साथे कशू ना थी एटले integrate करियू तो त्याँ x आवी जे शे बराबर integration तवतर ने खबर आजचे प्लस बी जो एक कॉंस्टन्ट C2 मेरा शे हावे आ C1 आने C2 नुए वैल्यू आपने खबर होती ना थी तो ए आपने end conditions द्वारा शोदी शूँ end condition एटले शूँ ते आपने आगर जोई शूँ end conditions एना विशे तमें मैट्स मा भणीज गया शो के condition apply कर शूँ आने C1 आने C2 नुए वैल्यूस हो दी छूँ आपने ते पहले आपने एक sign convection जोई लेए बराबर हवे जे तमारो slope आवे छे तेने theta वड़े दर्साविये छे बराबर तो आ xy-axis चे अब x always theta जे measure करवा मा आवे छे एक्स अक्षिस नी सापेक्से आपड़ू जे theta छे एक्स अक्षिस नी सापेक्से आपड़ू जे theta छे एक्स लोप छे ते जो anticlockwise moment करतो होई तो तेने तमारे positive लेवानों छे आ जोई लेव आ x-axis चे x-axis नी सापेक्से anticlockwise लेक उपर नी तरब तो theta positive आपने x-axis चे negative x-axis तेनी सापेक्से anticlockwise तो अपन ठीटा positive वे नी विरुद clockwise direction होई तो negative जो इशको जो negative, negative clockwise direction डिफ्लेक्शन माटेनु शाइन कन्वेक्शन जोई तो जो तमारो बीम जे छे ते उपनी तरफ deflect ठाई बराबर आपनी तरफ डिफ्लेक्शन तो आज ये डिल्टाव से ते positive नीचे नी तरफ deflect ठाई तो डिल्टाव से ये negative जनरली आ साइन कन्वेक्शन तमें तमारी मर्जी मुझा बलाई शको छो केम के आमा कसु कई भो फेर पड़तो नो थी बराबर एंड कन्डिशन फॉर स्लोप एंड डिफ्लेक्शन आगड में तमने किदू ने कापड़े श्रीवान अने सीटू नी जे वैल्यू सोधवाना छे तो तेना माटे एंड कन्डिशन नी जरूर पड़ से तो एंड कन्ड केंटी लिवर भीम ना बे छेडा होई छे एक बी एचे फ्री एंड एज चे एफिक्स्ट एंड चे तो एपॉइंट आगड तमारो स्लोप केटलो हसे तो एपॉइंट आगड तमें गम्मेत इतलो लोड लगावो अथ्वा बेंडिंग मोमेंट लगावो परन्तु तमारो स स्लोप जे छे ते ओल्वेज जीरो जहाशे एपॉइंट आगड तमारो डिफलेक्शन केटलो हसे तो एपॉइंट जे छे एफिक्स पॉइंट छे एटले त्या तमारो डिफलेक्शन ओल्वेज जीरो जहाशे बराबर तो आ तमने कंडीशन्स मडी गई बराबर अने आ तम्हें उप्पन ना सुत्रमा मुक्षो तो तमने शीवन और सीटू नी वैल्यू मड़ी जेशे अने तेना आधारे अवे तमने बी पॉइंट आगर स्लोप और डिफ्लेक्शन सोधू होई तो तम्हें शोधी सक्सो हवे आपन कैंटिलीवर बी मत छे बराबर हवे बी काशू डिफ्लेक्शन पन त्याहां हचे बराबर हवे सी अने डी पॉइंट आजे छे ए सिंप्ली सपोर्टेड बीम छे अने सी अने डी पॉइंट आगर आपने कंडिशन लखी शू तो डिफ्लेक्शन एट सी पॉइंट इस नाट इक्वल टू जीरो कशू ने कशू कड़िवं इस नाट हीक्वल टू जीरो डी पॉइंट आगण पन पन स्लोप युखल टू जीरो आने डेल्टा सी डेल्टा डी एटले के डिफ्लेक्शन जे छे थे यह भवन्ě पॉइंट आगर सूनिय опять ऐंगर पॉइंट आगर डिफ्लेक्शन जुन जण दशे से बराब बनावियो छे में बराबर अलग अलग प्रकार ना बीम माटे तमारे स्लोप अने डिफलेक्शन नी वैल्यू जे छे टे डाइरेक्ली याद ज राखवानी होई छे जनरली कि एक्जाम मां एमसी क्यूब पुछाई ते डाइरेक्ली वैल्यू ना आधारेज पुछाता होई छे बराबर कि तमना आप्सन मां आपी दितू होई डबल्यू एल स्क्वार बाइ 2EI, डबल्यू एल क्यूब बाइ 3EI अवे आमाती तमारे फक्त चूजच करवानू होई छे तो आब तू तम्हे डाइरेक्ली याद राखवानू तो गणू सारू पड़ से ओके तो आज एछे पहल्लू कैंटी लिवर बीम छे कैंटी लिव याद राख शो तो डबल्यू एल स्क्वार अनो जेकलो गहत छे बे ते नीचे आवी जेशे अने ई आए बराबर डबल्यू एल स्क्वार अपन 2EI होवे डिफ्लेक्शन नीवात आवे तो आग घहत मां एक एक उमेरी दे वानो तो डबल्यू एल क्यूब अपन 3EI उपर जे घहत आवियो तेज नीचे बराबर तो आ याद राखे लवत हमें केंटी लिवर बीम माटे शूँ डबल्यू एल स्क्वार बाई 2EI डबल्यू एल क्यूब बाई 3EI पहल लू जे छे ये स्लोब छे अने बीजू छे ये डिफ्लेक्शन छे हवे आ बदी सुत्रनों केवी रितना प्रैक्टिकल मां उप्योग करवानों ते आपड़े आ गड़ एक्जांपल जोई शूँ त्यारे जोई ले शूँ बराबर अत्यार फक्त सुत्र याद राखे हवे आ जे लोड छे ये सिंपली सपोर्टेड बीम पर लागतो होई अन अने बे तालीक एटला थाई 6 तो 6 लखी दी था अनने तेनी आगड एक उमेरी देवानों इटले 16EI आ ता बद्दू से मज रेशे WL स्क्वेर बाई EI आज आ कीटम छे से मज रेशे डिफ्लेक्षन यंदर WL क्यूब बाई EI ए से मज रेशे बराबर तो अहीं बे आपड़े से मज लिदू केंटी लिवर एनने सेकंड टाइम सेम्पली सपोटेड बीम लिदू बराबर हवे आवसे फिक्ष्ट बीम के जेना बन्नेव छेडा फिक्स चे अने लोड एक्जेटली मीडल मा लागे छे तो त्यारे फिक्ष्ट बीम होई तो तमने खबर एच् डबल्यू एल क्यूब अपन ही आई ये तो सेमत छे फक्त आ वैल्यू चेन थाशे बराबर तो हवे 192 तमारे याद नथी राखवानी तमने जो आशोड अने 48 याद रही होई बराबर तो 48 गुणिया चार करशो तो तमने 192 आवी जेशे 48 गुणिया चार आज 48 चे ए 48 ने चार साथे गुण चो तो आवी जेशे 192 बराबर तो फरी थी आपड़े आख़ो कोठो छे ते जोई लोई ए कंसिडर सूँ करवानु छे केंटी लीवर पेलू केंटी लीवर मार मां खबर अच्छे डबल्यू एल स्क्वेर अपन टू ए आई डबल्यू एल क्यू अपन थ करवानु तो थाशे 16 बराबर उपनु शुत्र जे बैठ्टू आतू ते नीचे फक्त शोड ने आपड़े तौण वड़े मल्टिप्लाइ करवानु छे शोड गुणियां त्रौण बराबर तो थाशे 48 शोड शोड तालीस अड़ तालीस अथवा आतम ने अहीं नी आप तो तम्हें जो इशे को चो आज 16 शेने तीने डाइरेक्ली अहीं त्रौण इशाते मल्टिप्लाइ करवानु अनि ये त्रौण जया आगी हो तेने त्रौण साते मल्टिप्लाइ करशूँ तो सोड गुणिया त्रौण तो थाशे 48 बराबर और जो 48 शे तेने 4 वड़े फर सपोर्टेड बीम और फिक्ष्ट बीम और आ सिक्वंस जाद है जो के पहला स्लोप आवे छे और पछी डिफ्लिक्स आवे छे हवे आपनी सिक्वंस जे छे ते से मज राखवानी छे पहला सूं लेता छे आपने कैंटी लीवर परन्तु अवे सूं लगाडवानू छे बीम मा पन बैंडिंग मॉमेंट लगाडवानी छे हवे एक वस्तु तमने खबर जैसे बराबर के लोड इन्टू डबल एल कर सूं आपड़े तो थसे आपनी बैंडिंग मॉमेंट एम तो आपड़े उपना सुत्र मां जोई है सॉरी हूं उपना सुत्र मां शूं जोई हू सुत्र मां जोई है तो जहरे पन आपड़े डबल यू ने आपने एम लखी शूं ने तो त्यारे तो शूं थासे तो एक एल ओछो थाई जैसे जोई शको जो तमें अहीं बराबर उपर सूं आतू डबल यू एल स्क्वेर अपन ए आया आतू आतू तो आवे डबल यू ने आपने एम मां कनवर्ट करवान हो छे तो एक एल जे छे तो गुणा क्यो डबल यू ने जाते तो आवे जे छे ते एल स्क्वेर नहीं परिंतू फक्त एल आउशे बराबर अने एल पछी आनी अंदर जैसे तो एक एल उमेराई जैसे आलवेज उपर पने उत्थत होतू बर याद राखवानू छे वन डू टू टू एट फक्त आटलू याद राखवानू छे बार अट थावीस आईए बढ़ चे आईए टू छे अईए टू छे अधू छे अने सूत्र एमेल उपन ए आई एम्ल स्क्वेर उपन ए आई हवे एजरी त्यापड़े जोए तो यूनिफर्मली डिस्ट्रिबुटेड लोड पहला आपड़े देता चे केंटी लेवर पछीले चाहे सिंप्ली सपोर्टेड बीम पछीले ता चे फिक्स्ट बीम हवे उपड़ना केस मां आपड़े फिक्स्ट बीम कंसीडर नथी करियो त इटले मॉमेंट ना केस मां फक्त भी है जवस्तू आपसे हवे यूनिफर्मली डिस्ट्रिबुटेड लोड ना केस मां आपड़े जोई है तो यूनिफर्मली डिस्ट्रिबुटेड लोड ना केस मां तमारो ए जे एल छे तेकदम उपणा केस मां सूं तू डबल्यू एल स स्क्वेर हातों ने परण तु आ केश मां सुझे स्मॉल डबल्यू छे बरेबर स्मॉल डबल्यू पर लेंथ तो अवे तमारे सुझ करवानु होई आना तमने खबर चे यूडी अल होई जहारे आपड़े तो तेमारे लेंथ वड़े मल्टिपलाई करू पड़े तो आ थाशे डबल्यू इन्टु एल उपणा केश मां अल्रेडी एल स्क्वेर हातों ये एक एल वधारा नो आव्यो तो थाई जैसे स्मॉल डबल्यू एल क्यूब अपन ई आई अन्ने तमने खबर चे के अन्ना कि इसमा एक एल नी एक घात वधी जाई तो डबल्यू एल एल स्टु फॉर ओपन ई आई हवे आ केसमा तमारे आजे नीचे ना पॉइंट छे ते कि विल इतना याद राखवाना छे ते जोई लाइए तो एक तम उपणों केस जोए हो तो तेमा जे सेकंड दमनों के आजे सोड छे अने 48 चे आब एवस्त वावियू बराबर तो सोड अने 48 माथी आ छो अने 8 लही लेवाना जोई शको छो बराबर बेठा छो अने 8 में लही लिदा नीचे ना केसमा सूं करवानू तो 6 बत्ता आठ केटला था से चवूद चवूद नी अंदर 10 मेरी देवाना तो आवसे 24 तो आज 24 ने में डाइरेकली अही मुखी देदा जो इशको छो बराबर हवे बीजू 24 नी बाजो माशू हो आवसे तो आ याद राख जो 344 भग्या 5 अने आ छेद मा मुखवानू जे बराबर याद राख जो 344 भग्या 5 अवे एक एवरी ना याद राख जो तो 2 चे तेनी अंदर एक उमेरी देवा तो 3 पची आ जे 8 आता ते आठ ने वच्चे मुखी देव और 4 आता ते ने बैठा मुखी देव और नी नीचे 5 लखी देव अथवा 4 पची शूँ आवे 5 तो 2 पची आवे 3 तो 3 पची उपर न चे आज ये 5 छे तेने खाली काडी ना खानो 348 लई ले लेवा तो मैं तमने समझावियो के आ एल रैश्टू 4 के विरीतना थिया स्वारी एल क्यूब के विरीतना थिया आ एल ने अनिच अंदर आपड़े गुनीशू तो एल क्यूब थेशे एल क्यूब नी अंदर एक एल उमेरवानों छे डिपलेक्षन ना केश मां बराबर 6-8 उपर थी बेठा उठा उठाविया आपड़े जोई ले लिदू इटले मैं किदू के पल्लो कोठो याद राक्षन तो बाके ना कोठा थाई जे शे 6-8 पर तिया 24 के विरीतना लाविया ते जोई लिदू 8 ने चो च उदनी अंदर 10 उमेरी ने 24 लावाना छे 24 पची 384 भग्या 5 के विरीतना कर्यू ते आपड़े जोई लिदू 2 नी अंदर एक उमेरवानों उपर थी आठ लेवानों 4 बेठा लखवाना ने 4 पची 5 आवे तो 5 नीचे अन्ने ना नीचे ना केस मा 384 कर्यू ते 5 काड़ी ना ना इतले नीचे 384 थाई जाए हवे आज एक केस चे त्यावे यूनिफर्मली वेरिंग लोड नो केस चे यूनिफर्मली वेरिंग लोड ज्यारे पड़ावे त्यारे आ उपनों तो से मच्छे बराबर WL क्यूब बाइए डबल्यू एल रेस टू 4 बाइए आ तो से मच्छ उपपर ना जेवुज तो आनी अंदर अहीं थी बैट्टू 24 ले लेवानू 24 अने 30 याद राख जो के 3 शावे चे जनरली आ एक्जाम मा पूछाता न थी बेराबर यूनिफर्मली वेरिंग लोड वाड़ा उपपर ना ज इक्वेशन पूछाए चे आपन बद्दू मा पूछाए जाए तो याद राखे लेजो सिंप्ली सपोर्टेड बीम छे सिंप्ली सपोर्टेड बीम ना उपपर ना केसमास मूँ चूए क्या डबल्यू लागे छे ते एल बाइटू लेंथ नी उपपर लागे छे परन्तू अवेतमरेशन जोवानू छे के अहीं जे ड फिक्स्ट बीम छे फिक्स्ट बीम नी अंदर पर ए जे छे लेस देन बी छे मिन्स के एल बाइटू डिस्टन्स पर नथी लागतो तो ते समय फॉर्मिला आवे छे कई फॉर्मिला छे पहल नामा पेल डबल्यू जे लोड छे ते लाखी देवानू पछी जे मोट्टू पछे काउच मा जे नानो पोर्षन होई तेनो स्क्वेर करवानो माइनस बन्नेव जे लेंथ छे तेनो गुणाकार नीचे 3EIL बराबर लोड लखी देवानो जे वधारे लेंथ छे तेले ले लेवानू इन्द प्रेकेट जे नानी लेंथ छे तेनो स्क्वेर माइनस बन्ने लेंथ नो गुणा कार छेद मां 3 e i l आ जे छे ए आपड़े श्लोप नूँ इक्वेशन लग्यू हवे डिफ्लेक्शन नूँ इक्वेशन लग्यू डिफ्लेक्शन ना इक्वेशन मां डबल्यू लखी देवानू जे बन्नेव लेंथ अलग लग्छे तेनो स्क्वेर कर बन्नेव जग्या है आए छेड़ो अने बी छेड़ो बन्नेव छेड़ा अगर आपड़ो जे श्लोप आव से ते जीरो आव से डिफ्लेक्शन नी बात करिए तो यह अहीं जे छे छे ते बैठ्ठू सुत्र छे परन्तु ए जे सुत्र छे तेमां a स्क्वेर बी स्क्वेर न से बात्युब क्यों पहलो आगर ने उपड़ आप जोए उनीफर्मली वारिंग लोड्य ते उनीफर्मली वैरिंग लोड क्या आरीत्नौ अतो बराबर हवे जो आ यूनिफर्मली वैरिंग लोड ने उल्टो करी देव मावे जो इसको छो आजे चिंदु चिंदु छे जर पणिदार छे ते अंदनी साइट छे फिक्स्ड साइट छे अने आजे वधारे इंटेंसिटी वाड़ू छे ते बहाननी साइट छे तो त्यारे शूत्र काईक बदलाई जाए छे आरीतनु डबल्यो एल क्यूब अपन याए डबल्यो एल रेश्टुफोर अपन याए एक्सोवीस अग्यार बाई एक्सोवीस आने एक्तालिस बाई एक्सोवीस तो आ थोड़ू उत्यांद राग जो जनरली पूछा से नहीं पर तो जोईले जो तो हवे आपड़े जे उपड़नों आ हुँआंज वे हुँआ अऑ सूत्र मां मैं तमने किदू कै डबल्यो एल स्क्वेर उपन याए बद्धा मां कौमान डड़ीन सूत्र ुट्रतं तो तमारकवाने इॆ क्कई शें याद राखवानू क किदू मैं फसक्तन्र ुच्वेर आपन 2e i dobre ल क्या था है याद दोनहें जोड़ गुनियां फिट ल एक लखी देवानों । अवे यह ना पच्छी ना सुँं किदू कि दो सोड गुणिया 3 तो किल दाधा थाशे 48 वर्टी एड्ट बेर अवना पचे शूँं किदू तो 48 गुणियां चार आहीं उपड़ आपने त्रोण वड़े मल्टीप्लाई करें उने तो नीचे चार वड़े मल्टीप्लाई करें तो आट चोग 32 4 चोग 16 ने तो नीचे आपशे 102 तो जोई लिदू 2 3 6 48 102 उपड़ना सुत्रावा सेम आ याद राखें मना WL स्क्वेर आपन 2EI WL क्यूब आपन 3EI के नी वैल्यू बद्धा केस मां बदलाई चे बराबन अवे आनु सुत्रा लख हो हो है तो WL स्क्वेर आपन 16EI आनु सुत्रा लख हो हो है तो WL क्यूब आपन 48EI ओके तो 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 आमने समझन पढ़ी गे आनि आ बद्धा ऐस उत्रा मां आज येचे ते L by two L by 2, L by 2 L by two बेंडिंग मॉमेंट वडा केस नी बात करे तो केंटी लीवर मां छेडा पर बेंडिंग मॉमेंट मेंड एम लाकती होई सिंपली सप्अपटरेड येम मां बेंडिंग मॉमेंट एम लागती होई एक पश्तों याद राखनों बार 8 x 2 अफ़िस बार इत अखबर न डांडी मार्च डांडी झाधी जह यह डांडी कुछ करे लिए तेनी स्टार्टिंग डेट बार मार्च तो बार तीना पर्ती याद राखनों पछी 28 तो तम है याद राखे जो वन टू टू एट याद रही जेशे हावे धारो क्या नू शुत्र लखो होई तो आपने खबर रच्छे ml square upon 8EI बराबर के नी वैलियो आपने 8 मुखी देवानी अन्ने ml upon EI के विरीद ना आवयू तेमें तमने आगण जणा आवयू छे बराबर हावे फरी थी आपनू चालू थासे कैंटी लिवर, simply supported, fixed beam, varying load बराबर तो कैंटी लिवर पर uniformly distributed load लागतो होई तो त्यारे तो मैं तमने आगण कीदू क्या छो आठ आपने क्या थी उठावाना चे उपर थी आजे 16 दने 48, ते माती 6 लिदो, अने 8 लिदो, साना माटे uniformly distributed load माटे 6 अने 8 ले लिदो, हवे नीचे किटलू लेवानू, तो 6 बट्टा 8, 14, 14 बट्ता 10, 24 तो अहीं लखे देदू 24, 25 आवसे 384 बगया 5, 25 आवसे डेस, पची 384 अने आनी अंदर डबल्यू एल क्यूब के भी रितना आविए उते में तमने उपर जणा आविए उच्छे बराबर, अने आना करता आनी ए घहत वधी जाएचे छो आट क्या ती आवसे तमने जणाई दिदू 8, 14, 24, 24, 25, 34, 25, 25, याद रग जो अथवा 24 उपरती पर तमें बनाई शको चो त्रोण, बे पची एक त्रोण, पची उपर नो आज आट छे, तेले इले लेवानो, पची आद चार अने नीचे चार पची शनो आवे 5 एने नीचे ना फार्मुला मा पांच काड़ी नाखवानू, आवे आनू सुत्र लखू होई, तापड़ा के वरितना लखी शेके, W L रेस्टू 4 अपन K EI, K नी वेल्यों मुकी देवानी, W L रेस्टू 4, 344 भाग्या 5 EI, तो थाई जाचे, 5 W L रेस्टू 4 अपन 384 EI, आसानू सुत्र थायू, जारे सिंपली सपोर्टेड बीम होई, अने युनिफर्म ले डिस्टूबिटेड लोड होई, अने तमारे डिफलेक्शन डेल्टा सोथवानू होई, तो तेनू सुत्र 5 W L रेस्टू 4 भाइ, 384 EI, दाइरेक्ली तमने सुत्र पुच्छे एक्जाम बराबर, युनिफर्म ले वेरिंग लोड माटे आपने याद राखवानू छे, कईतलू 24, आजे 24 सिते बैठ्टू, और बाकि या 30 तमारे याद राख के लिए जो, अवे उल्टो होई कंडिशन, तो 11 by 120, और 41 by 120, या याद राख जो, बराबर 11 by 120, और 41 by 120, आने मारे उल् बराबर, 12 by 11, थसे 120 by 41, बराबर, तो तमारों आवी इतना बराबर आवी जैशे, 12 by 11, 12 by 41, बराबर, जो, जो, एक कोठ हो तो, आपने जो, यह होता, के जहरे आल, ए अने बी बनने इक्वल नहीं हो, ए A is not equal to B, और A is less than B, आप बन्नेव कंडिशन थाए, त्यारे तम्हारे WB A square minus AB, अपन 3AIL, W A square B square, अपन 3AIL, आहीं पने चे, A is not equal to B, A less than B, तो आता तमने कवर चे, आजे चे, स्लोब ठीटा, आजे चे, डिफलेक्शन, डेल्टा, बरावे W A square B square, अपन 3AIL, W A cube B cube, आपने मां cube थे जेशे, आने 3EIL, L cube, L पन cube थे जेशे, ओके तो आप वीडियो मां आपने श्लोब, डिफलेक्शन, जोई लिदू, हवे, एनी जे अलग-अलग BG बदी methods चे, ते बाकी चे, बराबर ते में next वीडियो मां जणावीश, परन्तु तमने आप वीडियो म महीं W is equal to 10N लागे छे, बराबर आनी लेंद थापी दीजी छे, धरेके 10M, तमने पूछे के A अने B, तमने पूछे के B point आगर डिफलेक्शन जणाओ, बराबर तो B point आगर डिफलेक्शन माटे नू सुत्रा आवे छे, पहला तो सुत्रा याद करो के वीडियो पहल लू ज 3EI WL3 upon 3EI पहलू जावे छे, बीजू आवे छे, डिफलेक्शन बराबर तो डिफलेक्शन माटे आपडे सुधवानू छे, तो डिफलेक्शन डेल्टा इस इकवर टो WL3 upon 3EI W के टला छे 10, L के टला छे 10 नो घन, 3E नी वैलियो धारों के बस सो, मेगा पास्कल छे आप दू में मीटर मीटर मा लिदू छे तेना करता, mm मा लेलों बराबर जेती आपने गणवामा इजी रे तो बस सो मेगा पास्कल तो केम के आ नी वैल्यू था से बस सो, न्यूटन पर mm स्क्वेरेट ले धारों के आ नी वैल्यू आप लिदी छा परने 1000 mm रेस टू फोर तो मुंकी दी वैल्यू तो गौनी कार्स पूता आप दी जैसे 10 उड़ी गया तो एक ना छेट मा साइट डिफलेक्शन तो डिल्टा बराबर हंड्रेड बाइ सिक्स्टी एक ना छेट मा साइट है में बराबर तावा अंसर आवशी स्लोप सोद्वा की दू होई तो थीटा डंबल्यू एल स्क्वेर बाइ टू इयाई दस दस एमेम नो स्क्वेर अपन टू बश्चो याई हजार तो आप ड़ी गया तो वन अपन बेदू चार सो आज आवशे रेडियन मा आवशे बराबर तो त्यांद लाग जो रेडियन मा थाई तमने डिग्री मा पुछ्यू होई तो वन अपन पोर हंड्रेड डिग्री मा कनवर्ट करवानू छे तो यह एक्स वाएंसी डिग्री छेद मा पाई रेडियन तो आज रेडियन छे ते रेडियन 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 केंचा लना आपनों आंसर आवी जेशे 180 पाई 400 पाई डिग्री बराबर तो आर इतनु पूछाई छे सुत्रके वी रितना याद आख वाना ते जनाए दीतू बराबर ओके शो भावाई सी आए टेक केर और कीफ वाचिंग